दोस्तों ये है unipay 1/3 card, लेकिन आज इस video में मैं इस कार्ड को जो है बंद करवाने वाला हूँ। लाइव आपको process दिखाने वाला हूँ। अगर आपके पास unipay 1/3 card है और आप भी अपने कार्ड को जो है परमानेंटली जो है क्लोज करवाना चाहते हो तो ये video आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। और साथ में इस video में आपको ये भी मैं बताने वाला हूँ किन वजह से, किन रीजन से unipay 1/3 card को मैं जो है deactivate करवाना चाहता हूँ, बंद करवाना चाहता हूँ। मुझे क्यों ऐसा लगता है कि इसको बंद करवाना बेटर है, ना कि इसको कंटिन्यू रखना। तो इस video में दोनों ही पॉइंट जो है कवर करने वाले हैं, कैसे unipay 1/3 card को आप जो है बंद करवा सकते हैं, दूसरा क्या क्या रीजन है जिनकी वजह से मैं ऐसा कर रहा हूं। Welcome back to new video दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, video को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आज video का लाइक का टारगेट रखते हैं 100, और साथ में आप चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज इस video में आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि आप किस तरीके से unipay 1/3 card को जो है deactivate करवा सकते हैं, बंद करवा सकते हैं, क्या है सही process आपके साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों unipay 1/3 card को बंद करने के तीन तरीके हैं। पहला तरीका तो यह है कि आप जो है customer care में कॉल करें, वहां पर जो अपनी रिक्वेस्ट डालें। दूसरा तरीका है जो whatsapp पे आप कनेक्ट होते हैं उसके थ्रू इनको जो है क्लोज के लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। दोस्तों सबसे बेस्ट तरीका रहता है किसी भी सर्विस को बंद करवाने के लिए email के थ्रू आप उसको बंद करवाएं। email पे बंद करवाने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपके पास जो है रिकॉर्ड होता है। आप इन फ्यूचर अगर आप पे कोई क्वेरी कहता है या डिनाई करता है कि आपने जो है इसको बंद करवाने की कोई रिक्वेस्ट नहीं डाली थी, तो उस केस में आपके पास एक प्रूफ होता है, जबकि customer care कॉल में आपके पास ऐसा कुछ प्रूफ नहीं होता है, या फिर whatsapp में भी मुझे नहीं लगता कि इतना जल्दी आपको रिस्पॉन्ड मिलता है। तो अब मैं बताने वाला हूं कि आपको क्या मेल जो है भेजनी है unicard कंपनी को, जिसकी वजह से आपका जो ये कार्ड है जल्दी से बंद हो जाएगा। दोस्तों unipay 1/3 card को क्लोज करवाने के लिए सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि आपको अपने रजिस्टर email आईडी से ही लॉगिन करना है और जो मेल है वो उसी आईडी से uni team को भेजनी है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे, जहां मैं एक मेल जो है unicard को भेजने वाला हूं। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने रजिस्टर email आईडी में लॉगिन करते हैं, कंपोज पे आपको जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सब्जेक्ट में लिखना है deactivation of my unipay 1/3 card. तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है हेलो uni team. फिर यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है my name. दोस्तों ये जो है मेल का ड्राफ्ट है, यहाँ पर आपको नाम लिखना है, आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद I want to close my unicard and right now there is no pending payment on my end, please close my unicard as soon as possible. Subject आपको पहले बता दिया है कि deactivation of my unipay 1/3 card. यहाँ पर अब आपको ये जो मेल है दोस्तों, ये जो मेल है आपको भेजनी है care at uni dot club पर। तो दोस्तों अब मेल को मैं सेंड कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इस मेल को जो है 8:39 पे भेजा है।
और इसके एक मिनट बाद ही मुझे जो है uni team की तरफ से एक मेल आया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे विद इन वन मिनट मेल आ गया कि we have received your query for deactivation of my Unipay one third card. यहाँ पर बताया गया है कि हमने जो है मेल को रिसीव कर लिया, आपका टिकट आईडी नंबर ये है। अब इसको ये रिव्यू करेंगे और आपको आने वाले कुछ दिनों में इसका जो है रिप्लाई मिल जाएगा। यहाँ पर आप जो है इसका कस्टमर केयर नंबर देख सकते हैं। यहाँ पर कॉल कर कर भी आप जो है इस कार्ड को बंद करवा सकते हैं, साथ में whatsapp पर भी जाकर इस कार्ड को जो है बंद करवा सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से आपको जो है मेल करनी है UNIPay Card को बंद करवाने के लिए। अगर आपको मेल का फॉर्मेट चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। ये जो फॉर्मेट है वहाँ पर मैं आपके साथ शेयर जरूर कर दूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मैंने unipay 1/3 card को बंद क्यों करवाया। सबसे पहला रीजन दोस्तों यही है कि ये जो है Credit Card बिल्कुल भी नहीं है, ये एक पे लेटर सर्विस है, buy now pay later service है। दूसरा, इस जो buy now pay later service है unicard की, इसमें आप जो है इसके पैसे को किसी वॉलेट में भी ट्रांसफर नहीं कर सकते। ज़्यादा बेनिफिट मुझे इस जो कार्ड पे नहीं लगते हैं। तीसरा जो कारण है, इसकी लिमिट बहुत कम मिलती है। मुझे जो है इसकी लिमिट जो है बीस हज़ार रुपये मिली थी। हालांकि मेरे पास कई सारे Credit Card हैं, उनकी लिमिट जो है तीन तीन लाख रुपए तक है, लेकिन मुझे जो है बीस हज़ार रुपये की लिमिट मिली थी इस कार्ड पे, जो मुझे लगता है मेरे किसी भी काम की नहीं है। और चौथा जो रीज़न है, मैंने इससे कुछ ट्रांजेक्शन की थी और मैंने उनको बिफोर टाइम पे कर दिया था, उसके बावजूद वो ट्रांजैक्शन जो है 1/3 के हिसाब से मेरे सिविल में शो हो रही थी। यानी अगर मैंने एक हज़ार रुपये ट्रांजैक्शन की और आज उसे पे कर दिया, फिर भी मुझे वो तीन महीने तक मेरे सिविल में दिखाएगा। इन्हीं कारणों की वजह से मुझे लगा कि ये जो कार्ड है मेरे किसी भी काम का नहीं है, अननेसेसरी मेरे क्रेडिट स्कोर में एक लाइबिलिटी शो होती है। इन फ्यूचर अगर मुझे कोई अच्छा Credit Card चाहिए फिर पर्सनल लोन चाहिए तो वहाँ पर बैंक को ये लगेगा कि मैं जो है छोटी छोटी अमाउंट के लिए भी लोन ले रहा हूँ, और वहाँ पर चांसेस हो जाते हैं कि मेरा जो Credit Card है या फिर जो पर्सनल लोन है वो रिजेक्ट हो जाएगा। यही मेरे रीजन थे जिनकी वजह से मैंने unipay 1/3 card को ब्लॉक करवाया है, बंद करवाया है। अगर आपके पास कोई भी Credit Card नहीं है, पे लेटर नहीं है और तब आपके पास ये कार्ड है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मेरे केस में मैंने जैसे आपको बताया कि मेरे पास ऑलरेडी कई सारे Credit Card थे, कई सारी जो बेनिफिट मुझे उनसे मिल जाते हैं, लिमिट बहुत ज़्यादा थी, unicard पे मुझे वो सारे बेनिफिट नहीं मिल रहे थे, इसीलिए मैंने इस कार्ड को फाइनली आज जो है बंद करवा दिया है। आपको वीडियो से अगर इन्फॉर्मेशन मिली, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही, तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को जरूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर जरूर करें। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया था वीडियो देखते देखते तो अभी सब्सक्राइब कर ले, और कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। फिर किसी नई वीडियो में मिलते हैं एक अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ।